साथ क्यों, अगर गंगा जलकी स्वच्चता को लेकर वही पुराने तौर तरीके अपनाए जाते, तो आज भी हालत उतनी ही बुरी रहती। लेकिन हम नई सोच, नई अप्रोच के साथ आगे बढ़े, हमने नमामी गंगे मिशन को सिर्फ गंगा जी की साप सफाईता की सिमित नहीं रखा, बल्कि इसे देश का सबसे बड़ा और विस्तरुत नदी समरक्षण कारकम बनाया। सरकार ने चारों दिशाओं में एक साथ काम आगे बढ़ाया। पहला गंगा जल में गंदा पानी गिरने से रोकने के लिए सीवेज ट्रिट्मेंट प्लांटों का जाल बिछाना शुरू किया। दूसरा सीवेज ट्रिट्मेंट प्लांट ऐसे बनायें जो अगले 10-15 साल की भी जरूरते पूरी कर सके हैं। तीसरा गंगा नदी के किनारे बसे 100 बड़े शहरों और 5000 गावों को खुले में 100 से मुक्त कर रहां। और चौथा जो गंगा जी की सहायक नदिया हैं उनमें भी प्रदिशन रोकने के लिए पूरी ताकट लगाना। साथियों, आज इस चौत अर्फा काम का परिणाम हम सभी देख रहे हैं। आज नमामी गंगे कारकम के तहट 30,000 करोड रुपय से अधिक की परियोजनाओं पर या तो काम चल रहा है या फिर पूरा हो चुका है।